शिमला मिर्च और आलू की भुजिया सब्जी तो आपने बहुत बार खाई होगी, पर आज जिस तरीके से मैं आपको शिमला मिर्च और आलू की सब्जी बनाकर खिलाऊंगी, ऐसी सब्जी आपने कभी नहीं खाई होगी। तो एक बार इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके घर में बच्चे से बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। तो इसके लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है दो प्याज, इसको मैंने कट कर लिया है, हरी मिर्च ली है, अदरक लहसुन को क्रश कर लिया है थोड़ा सा, टमाटर को मैंने बड़े बड़े पीसों में कट किया है और ये शिमला मिर्च को भी मैंने इस तरीके से थोड़े से बड़े पीसों में कट किया है। और यहाँ पे मैंने आलू लिया है, इसको भी मैंने थोड़ा बड़े बड़े पीसों में, मोटे मोटे पीसों में कट कर दिया है। सबसे पहले गैस पर रखेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो वन फोर्थ चम्मच जीरा डालेंगे और वन फोर्थ चम्मच हम यहाँ पे अजवाइन डालेंगे। इससे अजवाइन से इस सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। साथ में यहाँ पे अदरक लहसुन को क्रश करके जो रखा था उसको डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसको चला लेंगे अच्छे से, ताकि ये एक साथ जो है अच्छे तरीके से थोड़ा सा पक जाए, इसका कच्चापन निकल जाए। अब ये दो प्याज को मैंने बारीक बारीक कट किया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और प्याज डालने के बाद थोड़ी देर हम इसको चलाएंगे और बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस प्याज का हल्का सा कलर हमें इसको चेंज करना है। पहले तो अच्छे तरीके से हमें लहसुन प्याज सबको मिक्स कर लेना है। अब हम डाल देते हैं इसमें दो हरी मिर्च, ये मेरी तीखी वाली मिर्च है, अगर आप कम तीखा पसंद करते हैं ज़्यादा तो अपने हिसाब से मिर्च कम और ज़्यादा कर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। और प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है। उसके बाद ये जो आलू को हमने कट किया था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद हमें इसे लगभग एक मिनट तक के लिए अच्छे तरीके से भुनना है। तो इसे हमें लगातार चलाते रहना है थोड़ी देर के लिए और इसको अच्छे से हमें भून लेना है। तो लगभग एक मिनट हो गया है भुनते हुए। अब हम इसको ढक देंगे। ढकने के बाद इसे दो मिनट तक ढक करके पकाएंगे। बीच में आप एक दो बार इसको चेक भी कर सकते हैं। तो जब तक वो पक रहे हैं तब तक यहाँ पे मैंने वन फोर्थ चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लिया है धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच लिया है यहाँ पे मैंने garam Masala, साथ में वन फोर्थ आधा चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए और आधा चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे आमचूर पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए हमारा बहुत ही चटपटा सा मसाला बन करके तैयार है। साथ ही हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच कसूरी मेथी, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालिए, ना चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आप उसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं या फिर ऐसे भी बना सकते हैं। तो ले लीजिए दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए प्याज का कलर बहुत अच्छा से चेंज हो गया है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का प्याज हमारा जो हो गया है और आलू भी अच्छे तरीके से पक गए हैं। अब जो टमाटर हमने कट करके रखे थे उसे डाल देते हैं, साथ में शिमला मिर्च हमने जो कट कर रखा था उसे भी डाल देते हैं और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देते हैं।
अब सारी चीज़ों को हमें लगातार चलाते हुए लगभग एक मिनट तक इसी तरीके से चलाना है और अच्छे तरीके से इन सभी चीज़ों को भून लेना है ताकि जो है नमक वो सब जगह एक साथ मिल जाए।
इसके बाद ये जो हमने सूखे मसाले बना करके रखे थे इन मसालों को भी हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, वरना ये जो ड्राई मसाले हैं वो जल जाएंगे। थोड़ा सा हमें इसको भून लेना है।
गैस के फ्लेम को इस टाइम पे लो टू एकदम मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे एकदम बिल्कुल भी नहीं पकाना है। अब बीच में इस तरीके से थोड़ा सा हम गड्ढा करेंगे और इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप पानी। तो अभी इतना पानी बहुत है, और अगर कम पड़ेगा पानी तो आप थोड़ा सा पानी बाद में भी डाल सकते हैं। तो पानी को हमें ऐसे ही बीच में करते हुए इसको ढक करके लगभग दो मिनट तक पकाना है। दो मिनट बाद एक बार हम अच्छे तरीके से इसको चला लेते हैं ताकि ये जो है मसाले अच्छे तरीके से सब जगह मिक्स हो जाए और ये भाप लेकर के ये जो आलू है वो अच्छे तरीके से पक जाए। तो अभी हम इसको ढक करके लगभग एक मिनट के लिए और पकने देंगे। तो इसे हम ढक देते हैं। एक मिनट बाद वापस हम इसको चेक करते हैं। तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी लगभग बन करके तैयार है, बस थोड़ी सी और इसमें देरी है। इसको एक बार अच्छे तरीके से सारे मसालों को हमें चलाते रहना है, वरना मसाले जो है हमारे जल जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने लिया है दो बड़े चम्मच दूध लिया है। ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। और दूध डालने के बाद इसको हमें चलाना बिल्कुल भी नहीं है, इसी तरीके से ढक देना है। ऐसे क्या होगा, ये दूध से जो है इसका कलर एकदम बना रहेगा बराबर अच्छे से। तो ध्यान रहे दूध को हमें एकदम लास्ट में डालना है और अच्छे तरीके से इसको ढक करके एक मिनट के लिए पका लेना है। लीजिए हमारी सब्जी बन करके तैयार है। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप हरे धनिया से इसको सर्व भी कर सकते हैं, पर हमारे यहाँ इस टाइम धनिया ख़त्म हो गया है तो मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया है। आप चाहे तो हरे धनिया से इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो लीजिए बहुत ही जल्दी और झटपट से हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार है। अब आप चाहे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए दें या फिर बड़ों के लंच बॉक्स के लिए दें, सबके लिए ये recipe बहुत ही अच्छी है। इसे आप रोटी के साथ, पूरी पराठे के साथ खाइए, ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है।
तो अब जब भी घर में कोई भी सब्जी ना हो तो आप इस तरीके से बच्चों के लंच बॉक्स के लिए ये हेल्दी सी सब्जी बना करके देख सकते हैं। एक बार मेरे कहने से आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, यकीन मानिए आपके घर में भी सभी को बहुत ही पसंद आएगा ये सब्जी। तो आप इस recipe को कब ट्राई कर रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कर ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर ले ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।